दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी सभी लेटेज न्यूज पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बगल का बेल आइकन भी ध्यान से जरूर दबाईए दोस्तों अगर आप भी विराट कोहिली को एक शांदार खिलाड़ी मानते हैं तो प्लीज इस वीडियो को अभी दिल से लाइक कर दीजे दोस्तों भारत और वेस्ट इंडीज के बीच वन्डे सीरीज का दूसरा मैच खेला गया और डिलस के हिसाब से भारत ने ये मुकाबला 69 रनों से जीत लिया आपको बता दें इस मैच में भारती टीम ने पहले बल्लेवाजी की और विराट कोहिली के शतक और स्रेश एयर के शांदार अर्द शतक की बदौलत 50 ओवरों में कुल 289 रन बनाए और जब विन्डीज की टीम इस स्कोर को चेज करने उतरी तो बौबनेशर कुमार ने तो जैसे तहल का ही मचा दिया और अपनी घातक गेनवाजी से विन्डीज को अपने दम पर ही ये मैच हरा दिया अब दोस्तों आपको बता दें कि ये मैच हरने के बाद विन्डीज टीम के कप्तान जेसन होल्डर ने एक बड़ा बयान दिया जिहां उन्होंने कहा कि अगर हम बलेवाजी अच्छी करते तो आसानी से ये मुकाबला जीत जाते लेकिन कहीं न कहीं इस मैच में हमारे साथ बेईवानी भी हुई जिसकी वज़ा से हम ये मैच आरे दोस्तों होल्डर ने आगे कहा कि भाड़तीय टीम ने 50 ओवरों में हमें 280 रनों का टार्गेट दिया था लेकिन बारिश के चलते डीलेस नियम लगाकर इस टार्गेट को बदला गया और फिर हमें 46 ओवरों में 270 रनों का बड़ा टार्गेट दिया गया तो ऐसे में जो डीलेस का नियम इस मैच में लगाया गया उससे हमें काफी जादा नुकसान हुआ क्योंकि हम 50 ओवरों में 280 रन बना सकते थे लेकिन डीलेस लगने के बाद हमारे बल्ले वाजों पर काफी दबाव आया और हम ये मैच हारे दोस्तों अंत में होल्डर ने ये भी कहा कि अगर हमारे साथ ये बेइमानी ना हुई होती तो हम ये मुकाबलात जीत सकते थे दोस्तों वैसे आपको क्या लगता है क्या विंडीज के साथ इस मैच में बेमानी हुई है या नहीं हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताईए अब दोस्तों आपको बता दे कि इस मैच में पहले बल्ले बाजी करने उतरी टीम इंडिया की शुरूआत अच्छी नहीं रही और उसने पहले ही ओवर में अपना पहला विकेट गवा दिया जिहां पहले ओवर की तीसरी ही गेंद पर शेल्डन कोट्रिल की अंदर आती कराई हलाकि अमपायर ने इसे नोट आउट दिया लेकिन वेस्ट इंडिज ने रिव्यू लिया और उसमें धवन को आउट दिया गया धवन ने आउट होने से पहले तीन गेंदों में कुल दो रण बनाए अब दोस्तों धवन के आउट होने के बाद रोहित और कोहिली ने पारी को आंगे बढ़ाया और दोनों ने मिलकर दूसरे विकेट के लिए चोंतर रणों की साज़िदारी की लेकिन फिर सोलवे ओवर की तीसरी गेंद पर भारत को दूसरा जटका लगा जब रोश्टन चेज की गेंद पर एक बड़ा शोट खेलने के चकर में रोहित शर्म बना कर आउट हो गए इसके बाद स्रेयश एयर और कप्तान विराट कोहिली के बीच ताबर तोड सो रणों से ज़ादा की साज़िदारी हुई और इन दोनों ने मिलकर एक तरह से पूरा मैच ही पलड़ दिया इसी बीच कप्तान विराट कोहिली ने एक और शटक जड़कर सबी को ये बताया कि क्यों उन्हें किंग कोहिली कहा जाता है अपने वन्डे करियर का उन्होंने इस मैच में 42 वा शटक ठोका आपको बता दें विराट कोहिली ने शटक मारकर कई बड़े रिकॉर्ड भी अपने नाम किये इसके बाद दोस्तों 42 वे ओवर की तीसरी गेंद पर कोहिली 125 गेंदों में 120 रंड बनाकर आउट हो गए अपनी इस बड़ी पारी में उन्होंने 14 चोके और एक लंबा छक्का मारा अब दोस्तों आपको बता दें कि वेस्ट इंडीज के खिलाफ शटक ठोकर विराट कोहिली एक ही टीम के खिलाफ सबसे जादा शटक मारने वाले कप्तान बन गए हैं जी हां इससे पहले रिकी पौंटिंग ने कप्तान होते हुए New Zealand के खिलाफ कुल 5 चयतक लगाए ते लेकिन अब कोहिली कोहिली ने कप्तान होते हुए विंडीज के किलाफ खुल 6 शतक मार कर अपने पहले नंबर पर आ गए हैं इसके अलावा दोस्तों इस मैच में कोहिली ने मात्र 19 रन बनाते हुए भी एक बड़ा रेकॉर्ड तोड़ दी